ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम। दोस्तों, आज दसवें बुधवार के दोपहर के करीब डेढ़ बज रहे हैं और अभी थोड़ी देर पहले ही The Kerala Story का मंगलवार का Collection, ऑफिशियल Collection सामने आया है। और जो ट्रेंड ये फिल्म The Kerala Story दिखा रही है, ऐसा इससे पहले बस द कश्मीर फाइल्स के समय हुआ था, इतना मुझे याद आ रहा है। बाकी अन्य किसी फिल्म के समय ऐसा ट्रेंड देखा हो मैंने, ये मेरे तो स्मरण में नहीं है। क्योंकि देखिए, The Kerala Story का पहले दिन का जो Collection था शुक्रवार का, उससे ज़्यादा Collection सोमवार का था, चौथे दिन का, और उससे भी ज़्यादा Collection मंगलवार का है। यानी ये तो बड़ी से बड़ी फिल्मों के साथ में भी नहीं होता कि भाई पहले दिन से सोमवार का Collection ज़्यादा हो, सोमवार से मंगलवार का Collection और ज़्यादा हो। देखिए क्या आंकड़े आए हैं। शुक्रवार को फिल्म ने आठ करोड़ का Collection किया था, शनिवार को साढ़े ग्यारह करोड़ का, कुछ जगहों पर साढ़े बारह भी बताया जा रहा है। उसके बाद में रविवार को साढ़े सोलह करोड़ का Collection फिल्म ने किया था। और ये नेट Collection है, देखना, ग्रॉस Collection इससे ज़्यादा ही होगा। फिर सोमवार को फिल्म ने दस करोड़ का Collection किया, डबल डिजिट में सोमवार को फिल्म ने Collection किया है। ये हाल ही के समय में बड़े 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 एक्टर्स की फिल्मों के साथ भी नहीं हुआ। और उसके बाद मंगलवार को कल फिल्म ने साढ़े ग्यारह करोड़ ग्यारह करोड़ चौदह लाख का Collection किया है। और एक फीमेल सेंट्रिक फिल्म है ये, देखिए, वो भी इतने डार्क सब्जेक्ट पर आधारित। Bollywood के फिल्म मेकर्स हमेशा कहते हैं कि भाई यहाँ पर तो बस मसाला फिल्में ही चलती है, लोगों को तो कहाँ अकल है आर्ट की, सिनेमा। <laughs> आपने देखा होगा एलिट क्रिटिक्स को, वामपंथियों को बोलते हो कि भाई ये मास ऑडियंस को कहाँ आर्ट की, सिनेमा की समझ होती है। यानी ये अपने इतने अहंकार में डूबे हुए होते हैं कि बस ऐसे सर्टिफिकेट्स बांटते हैं जनता को। इन्हें लगता है कि ये ज़्यादा होशियार हो गए हैं सबसे। तो ये क्या हमेशा कहते हैं कि भाई लोगों को तो बस ये मसाला चाहिए, न्यूडिटी चाहिए, सेक्स चाहिए, वल्गर जोक्स, मतलब ऐसे ये अपने मन से ही लोगों को जज करते हैं। पर द कश्मीर फाइल्स ने भी इस पूरे की पूरी इंडस्ट्री को गलत सिद्ध किया और The Kerala Story ने फिर से एक बार ऐसे दूसरों को सर्टिफिकेट बांटने वालों को एक करारा जवाब दिया है, करारा तमाचा मारा है। और The Kerala Story का Collection सबसे खास इसलिए भी है, सबसे विशेष इसलिए भी है क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बताया, ये एक फीमेल सेंट्रिक फिल्म है। फिल्म में कोई भी So Called मसाला नहीं है, फिल्म की थीम बहुत ज़्यादा डार्क है, कोई भी कॉमेडी या वल्गर कॉमेडी ऐसा कुछ भी नहीं है। और साथ में ही कुछ जगहों पर इस फिल्म पर बैन भी लगा हुआ है। पश्चिम बंगाल में घोषित बैन है तो तमिलनाडु में अघोषित बैन है, और Kerala में तो बिल्कुल ना के बराबर नगण्य ऐसे शोज इसे मिले हुए हैं। और बाकी अलग अलग जगहों पर जो विरोध हुआ, फिल्म पर जो केस फाइल किया गया <clears throat> की गई थी, सुप्रीम कोर्ट में आ, कुछ लोग गए थे फिल्म के अगेंस्ट, फिर सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट में भेज दिया, हाई कोर्ट ने भी उनकी बात नहीं मानी, फिल्म पर रिली फिल्म के रिलीज़ पर रोक लगाने से हाई कोर्ट ने स्पष्ट रूप से मना कर दिया।
और भी क्या क्या अलग अलग जगहों पर जो धमकियां वगैरह आई है फिल्म के मेकर्स को फांसी पर लटकाने की या थिएटर में तोड़फोड़ करने की, ये सब कुछ हम देख रहे हैं, इतना विरोध। और सबसे आश्चर्य की बात, Bollywood का इकोसिस्टम इस फिल्म पर पूर्ण रूप से शांत है। इतना विरोध होने के बाद भी किसी के पेट का पानी नहीं हिला इंडस्ट्री में। चाहे वो आप देख लीजिए पपेट क्रिटिक्स हो, पपेट मीडिया हो, कोई भी इसके कलेक्शंस को सेलिब्रेट नहीं कर रही है। जैसा अभी कुछ महीने पहले हमने उस ज़बरदस्ती की <laughs> हिट के समय देखा, क्या क्या आर्टिकल्स लिखे जा रहे थे, कलेक्शंस पर कैसे कैसे वीडियोस बना रहा था पूरा का पूरा ये इकोसिस्टम। पर वो सब शांत है, कहीं से इस फिल्म को कोई सपोर्ट नहीं मिला है। फिल्म के रिलीज़ होने से पहले कोई बज़ नहीं था। ये कहते हैं ना सोशल मीडिया पर बज़ क्रिएट करना पड़ता है पीआर टीम वगैरह के माध्यम से, या क्या था इस फिल्म के लिए, कहाँ कुछ ऐसा हुआ, कुछ भी नहीं। इसी कारण से The Kerala Story का और साथ में ही द कश्मीर फाइल्स का Collection इतना ज़्यादा खास है। और द कश्मीर फाइल्स के समय तो भाई वो तो एक अलग ही सुनामी थी। उस समय तो कुछ कुछ थिएटर्स में पहले हफ्ते में मैंने देखा था रात रात भर शोज चल रहे थे, रात रात भर। वो तो एक मतलब सुनामी ही एक शब्द उसके लिए है। और इसलिए मैंने उस समय कहा था द कश्मीर फाइल्स के समय कि ये न भूतो न भविष्यति ऐसी फिल्म है। पर हाँ, अभी मैंने द दिल्ली फाइल्स का विषय जब सुना तब लग रहा है कि भाई the Delhi files the Kashmir files का भी रिकॉर्ड तोड़ेगी और कमाल करने वाली है वो फिल्म। मैंने द दिल्ली फाइल्स की कहानी क्या होगी उसको इस वीडियो में पूरा एक्सप्लेन किया है, आप हमारा ये वीडियो अवश्य देखना। बाकी आज देखते हैं बुधवार को The Kerala Story कितना Collection करती है। बाकी दोस्तों, क्या आपने The Kerala Story को देखा या कब देखने वाले हैं, मुझे अपने नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।